तो हलो गाईस फिर से बार बहुत बहुत स्वाध है हमारा चनल स्टॉक मर्केट आड़ा में तो दोस्तो बात करने बाले हैं फ्यूचर रिटेल लिमिटेड की बारे में क्या एसर को बाय करना चाहिए क्या इसका फंडामेंटल है नेक्स तार्गेट क्या रहेगा फुल डिट रिटेन दिया है लिक्रवी खतम हो चुगा क्या इसको खरीदने चाहिए हम लोग बाश चेम करेंगे का प्रोफित लॉस घर कर रहा आई करेंगे यह अरुच डाटा रेंव में डाउने नेट्वर्थ में डाउन है प्रोफिट देखोगे प्रोफिड में 2021 में परीबन 3190 करोण का लॉस हुआ था यानि कमपणी लॉस में किंग कमपणी रेजल भी ठीक से अनॉंसमें नहीं कर रहे हैं तो हम लोग CR को जरूर से अबर्ड करेंगे छोटा आमांट देखकर बाय नहीं करेंगे रिटेल इंबेस्टर 82 परसंट प्रोमोर्टर 45 परसंट फरेंट इंबेस्टर 2.60 डोमेस्टिक वेल 0.97 वीच्वाल फट यहांपर 0.004 परसंट रखे हैं कमपानी का अगर हम लोग full details यहांपर देखते हैं DSE NSE 2.60 लिस्टिंगे 188 करोड का मार्केट का आवे P नेगटिव और Google नेगटिव और डिविडेन नहीं देता है रोच नेगटिव फेस्वाल हो ठूकाए पर जब 13,000 करोड का रिजब नहीं रखाए असेट रखाए फ़लेम ठिकता के फ्रीक्यास नहीं रखाए और नेगटिव और डिविडेन नहीं देता है डेट विडेन जिरो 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 ए उसके अलावा आप देखो वे रिटेल टेडिंग बिजनेस करता है और यह कंपानी आप नमबर पर आता है आप देखों कंपानी के घ्र ब्रोंप पर अंबर कर सकता है तो होप करता आपको पसंद आएगी दोश्तों प्लीज ब्रेब को लाग कीजिए जनलोर को सब्सक्राइब कीजिए मिलते को ने सिंडिस्टिंग गुले में तब तक देजा हैं वंदे मात रमनुस्टाइब